Guys welcome back to another video. आज हम बात करने वाले हैं e-Kalyan का जो फॉर्म है उसमें क्या क्या नया नया अपडेट्स आया है। तो उसमें जो है एडिटिंग का ऑप्शन आ गया है कि आप अपने फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। साथ ही साथ एक नया ऑप्शन आया है कि आप अपने फॉर्म को PRINT कर सकते हैं। तो उसको कैसे PRINT करना है, कहाँ पर किसका साइन लगेगा और उस PRINT आउट करने के बाद आपको COLLEGE में किस ऑफिस में जमा करना है, ये सारी जानकारी आपको हम देंगे इसी वीडियो में। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए legends of Xavier's. आगे सबसे पहले आपको e-Kalyan के मेन पेज पर आ जाना है, उसके बाद आपको कैंडिडेट लॉगिन करना है, ये तो आपको पता ही है। उसके बाद जो है post matric within state login करना है। ये लॉगिन करने के बाद आपको अपना आईडी और पासवर्ड डालना है। उसके बाद जब आप लोग लॉगिन कर लेंगे तो उसके बाद फिर आपको नीचे जाना है एकेडमिक ईयर 2022-23। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि नया नया ऑप्शन आया हुआ है। पहले यहाँ जो है एप्लीकेशन सबमिटेड का ऑप्शन आता था, यहाँ पे अभी नया ऑप्शन आ रहा है PRINT का। तो PRINT के ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे। उसके नीचे ही एडिट का ऑप्शन अभी तक भी है। एडिट का ऑप्शन में नीचे देख लीजिए एडिट ऑनलाइन करके आ रहा है। यहाँ पर जाकर आप अपना जो है जो भी डॉक्यूमेंट्स में आपको एडिटिंग करना है। तो देखिए ये ऐसा पेज खुलता है, ये तो हम लोग ऑलरेडी बता चुके हैं क्या क्या एडिटिंग आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे तीन ऑप्शन आता है, आपको टेंथ के डिटेल्स एडिट कर सकते हैं, पर्सनल डिटेल एडिट कर सकते हैं जिसमें आपका नाम, father's name, mother's name, date of birth ये सब रहेगा। और COLLEGE डिटेल में जाके आप अपना जो है COLLEGE एडिट कर सकते हैं, अपना कोर्स एडिट कर सकते हैं। इतना कुछ एडिटिंग तो हम लोग पहले भी देख चुके हैं पहले वाली वीडियो में। अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो जाकर देख सकते हैं how to edit form. इतना कुछ के बाद जो है आपको क्या करना है, नीचे जो एक नया ऑप्शन आया है, नीचे जो एक नया, इतना कुछ तो पहले भी था, अभी जो है नया ऑप्शन आया वेरीफाई और मोबाइल नंबर का गेट ओटीपी। अगर आपको लग रहा है कि आपने गलत नंबर डाल दिया है तो कैसे चेक करें, तो आपको जो है गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है क्या होगा, आपका जो है मतलब ये सारा फॉर्म भरने के बाद आपको जो है ओटीपी आएगा आपके फ़ोन में, वो ओटीपी को वहाँ डालकर आप वेरीफाई कर सकते हैं। चल जाएगा कि आपने जो है फ़ोन नंबर सही डाला है। इतना कुछ तो आप कर ही लेंगे। इसके बाद जो है आपको हम दिखा रहे हैं PRINT के ऑप्शन पर क्या क्या आता है और PRINT करके आपको क्या करना है। तो आप जैसे ही लॉगिन करेंगे नीचे आएंगे एकेडमिक ईयर 2022-23 के पास, यहाँ पर जो है एक नया ऑप्शन आया हुआ है कि post matric within the state fresh application registration 2022 to 23, नीचे लिखा हुआ है यहाँ पे PRINT। तो आपको PRINT के ऑप्शन पे क्लिक करना है। PRINT पे ऑप्शन जब, जब भी जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको एक ऐसा विंडो खुलेगा। ऐसे वाले विंडो में आपको क्या करना है, इसको जो है PRINT आउट निकलवा लेना है। आप इसमें देख ली, आप इसमें ये भी देख सकते हैं आपका जो है मतलब जो है कास्ट सर्टिफिकेट और ये इनकम सर्टिफिकेट का जो नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर, बहुत लोग बोल रहे थे कि सबका सेम दिखा रहा है। तो देख लीजिए इसका तो सेम नहीं दिखा रहा है, सब अलग अलग है। तो अगर आपका सेम दिखा रहा है तो आपको e-Kalyan ऑफिस जाना है, वहाँ पर जाकर उसको जाके आपको करेक्शन कराना है, क्योंकि अभी तो खुद से अपडेट करने का यानी कि डॉक्यूमेंट्स को खुद से अपडेट करने का ऑप्शन तो दिया हुआ नहीं है। तो आपको e-Kalyan ऑफिस जाके वहाँ से थोड़ा रिक्वेस्ट कीजिएगा तो वो शायद एडिट कर दे। उसके बाद आपको नीचे आना है, इसमें ये फॉर्म आप जब PRINT आउट करवा लेंगे तो यहाँ पर जो है माता या पिता का हस्ताक्षर कराना, आपको जो है पेरेंट्स का यहाँ पे साइन करवाना होगा। उसके बाद यहाँ अगर आपके माता पिता किसी का निधन हो चुका है तो आपको यहाँ क्या करना होगा, उसके मतलब गार्जियन का साइन कराना है या फिर बड़े भाई या किसी का भी जिसके साथ आप रहते हैं, जिसको एज ए गार्जियन आप मानते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो स्टूडेंट जो है अपना साइन करेगा। इतना कुछ होने के बाद आपको क्या करना है, COLLEGE में ले जाकर इसको SUBMIT करना है। COLLEGE में जो इस लोकेशन में फोटो के जस्ट बगल में यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप ऑफिस में जाना है, वो जो है यहाँ पर अटेस्टेड कर देंगे।
और जब आप लोग इसको PRINT करा लेंगे तो उसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे जाना है, नीचे में जो पेरेंट्स का सिग्नेचर है वो करना है। उसके बाद जो है आपको अप-, अपना खुद का सिग्नेचर करना है।
और उसके बाद ऊपर जो है आपको COLLEGE से अटेस्टेड करा लेना है। और COLLEGE में जब आप अटेस्टेड कराने जाएंगे तो वहाँ पर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो आपको अटेस्टेड कराने के बाद उसमें लगा के उसके बाद COLLEGE में SUBMIT करना होगा स्कॉलरशिप ऑफिस में। तो वो कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स आप लोग एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। Students are directed to submit their application arranged as per the instruction given below. तो उसमें सबसे पहला डॉक्यूमेंट क्या होगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन, मतलब जो आप PRINT आउट कराएंगे ये वाला ये होगा। उसके बाद होगा स्टूडेंट का एक फ़ोटो होना चाहिए, पासपोर्ट साइज में आपको एक फ़ोटो निकलवाना है। उसके बाद है बोनाफाइड सर्टिफिकेट, ओरिजिनल बोनाफाइड जो आपको COLLEGE से मिला है उसको SUBMIT कर देना है, क्योंकि आपने उसको अपलोड कर दिया, उसका काम हो गया। इनकम सर्टिफिकेट जो है ओरिजिनल, उसका एक कॉपी निकाल के वो देना है। कास्ट सर्टिफिकेट का फ़ोटो कॉपी चाहिए, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट का एक फ़ोटो कॉपी देना है, और मार्कशीट सर्टिफिकेट जो आपने लास्ट ईयर का जो मार्कशीट निकला है उसका सर्टिफिकेट एक जमा करना है। उसके बाद जो है बैंक का पासबुक आपको फ़ोटो कॉपी देना है, और एक आधार का फ़ोटो कॉपी देना है, और इसके साथ साथ एक आईडी कार्ड जो आपको COLLEGE का आईडी कार्ड है वो देना है। और इसमें लिखा हुआ है नीचे कि please upload all the document in scan copy, not upload in mobile photography, otherwise rejected. तो इतना कुछ आपको करने के बाद जो है आपको SUBMIT कर देना है। उसके बाद आपका जो है फॉर्म SUBMIT हो जाएगा। उसका जो है कुछ दिन लगेगा आपका, उसके बाद आपका पैसा आ जाएगा।
क्या हुआ, ये जो पेपर होगा PRINT आउट पेपर, इसको जो है री अपलोड करना है। फोटो क्लिक करके आपको जो है स्कैन करके उसको फिर से री अपलोड करना है। उसके बाद ही आपका जो है एप्लीकेशन फुल्ली सबमिटेड हो जाएगा। इतना कुछ अगर आप समझ गए हैं तो आज का वीडियो में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, और आपको ऐसे ही वीडियो जानने के लिए आप legends of Xavier's को फॉलो कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.